Academy. Today I solve class seventh mathematics chapter eight, जिसका नाम है Rational number. Rational number का Exercise 8.2 को सॉल्व करेंगे। ये बहुत ही इजी है, बहुत ही इजी। आइए सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन बोला है फाइंड द सम। देखो आपको सम फाइंड करना है और ये सम बहुत ही इजी होता है, ठीक है। इसको बनाने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एलसीएम आना चाहिए, उसके बाद एडिशन सब्ट्रैक्शन ये सब आ रहा होगा तो आप आराम से इन सभी क्वेश्चन को बना लोगे। तो क्या आप लोग रेडी हो? चलो स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखो फर्स्ट क्वेश्चन है फाइंड द सम। फर्स्ट का first five by four plus minus eleven by four है, इनका सम फाइंड करना है। कैसे करेंगे? सबसे पहले देखो क्या करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। ये जो है ना फाइव बाई फोर, इसको लिखेंगे फाइव बाई फोर, ठीक है। ये देखो प्लस और माइनस, आपको स्टार्टिंग में ही मैंने ऐसा पढ़ाया था चैप्टर टू में, प्लस और माइनस क्या होता है? माइनस, प्लस माइनस माइनस, और ये इलेवन बाई फोर है तो इलेवन बाई फोर, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, ये फोर और ये फोर है तो जो नीचे रहता है ना उनका एलसीएम लेते हैं। तो आप रफ में जाओ और फोर और फोर का एलसीएम ले करके देखो क्या होगा, फोर होगा। फोर और फोर का एलसीएम फोर होगा। अब क्या करेंगे, इस फोर से इस फोर में क्या करेंगे, डिवाइड। तो फोर में फोर से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा। अभी जो वन आया ना, वन को ऊपर वाले से मल्टीपल कर देंगे, वन और फाइव से करेंगे तो फाइव। ये सब आप लोग सिक्स क्लास में पढ़ाई किए थे, ठीक है ना, याद है तो सही है, नहीं तो यहाँ पर समझो। उसके बाद माइनस है तो माइनस। ये देखो अब इस फोर से इस फोर में डिवाइड करेंगे, कितने टाइम्स में डिवाइड होगा, वन टाइम्स। वन और ऊपर वाले से मल्टीपल कर देंगे, इलेवन है, वन और इलेवन से करेंगे इलेवन हो जाएगा। अब देखो तो फाइव में से इलेवन को माइनस करना है, नहीं जाएगा तो इलेवन में से फाइव को माइनस कर देंगे, कितना होगा, सिक्स। लेकिन याद रखिएगा कि जो ग्रेटर का साइन होता है ना, वही यहाँ पर साइन लगा देंगे। ग्रेटर इलेवन है, उसमें साइन माइनस है तो यहाँ पर माइनस मैंने लगा दिया और डिवाइड में फोर आ गया। ये हमारा आंसर, ठीक है। समझ में आया? कोई डाउट है किसी को? नहीं ना? सारे क्वेश्चन आसान है, बस आपको ध्यान से देखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू देखो, five by three plus three by five. देखो five by three plus three by five है। अब कैसे करेंगे, सबसे पहले देखो ये थ्री और फाइव का क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, क्योंकि यहाँ पर प्लस और माइनस नहीं है, सिर्फ प्लस है, तो डायरेक्ट हम इसको सॉल्व करना होगा, ठीक है। तो नीचे वाले को क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, एलसीएम तो सबको लेने आता होगा। तो थ्री और फाइव का एलसीएम क्या होगा, फाइव। थ्री और फाइव का एलसीएम फाइव। अब देखो थ्री और फाइव का एलसीएम कोई फाइव होगा, बिल्कुल गलत है। मैं देखता हूँ बहुत सारे बच्चे ऐसे कर देते हैं, जैसे मैंने फोर और फोर का किया ना तो कहेंगे कि एलसीएम सर अपना फोर था तो थ्री और फाइव का भी फाइव हो जाएगा। नहीं, एलसीएम आपको लेना पड़ता है और कहाँ पे, रफ पेज में जाना पड़ता है इस तरह से।
किसका एलसीएम लेना है? थ्री और फाइव का। देखो तो किसी नंबर से कट रहा है, नहीं कट रहा है, तो इसको डायरेक्ट क्या करते हैं? मल्टीपल। फाइव और थ्री से मल्टीपल कर देंगे फिफ्टीन, यानी थ्री और फाइव का एलसीएम फिफ्टीन होगा। ठीक है, ये सब ध्यान देना है आपको, ऐसा नहीं कि मैं जो बोल दूँ वही हो जाएगा, आपका माइंड को टेस्ट कर रहा था मैं। ठीक है, चलिए तो थ्री और फाइव का एलसीएम फिफ्टीन। अब क्या करेंगे, इस थ्री से इस फिफ्टीन में डिवाइड करेंगे, कितने टाइम्स में कटेगा? फाइव टाइम्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब यहाँ फाइव आ गया, अब इस फाइव को इस फाइव से मल्टीपल कर देंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। फ्रैक्शन का एडिशन सब्ट्रैक्शन जिनको आता होगा ना, क्लास सेवेंथ में ऐसे ही सारे क्वेश्चन को हवा में उड़ा देंगे, नहीं आता होगा समझिए। ठीक है, प्लस अब इस फाइव को इसमें डिवाइड करेंगे थ्री टाइम्स, थ्री और थ्री से करेंगे ये नाइन हो जाएगा। अब ट्वेंटी फाइव और नाइन को ऐड करेंगे तो कितना होगा? थर्टी थ्री, डिवाइड में फिफ्टीन है तो फिफ्टीन। ठीक है, क्या इतना ही होगा क्या? नहीं, थर्टी फोर होगा यार। क्या होगा? थर्टी फोर। अच्छे से ऐड करो, ठीक है ना। चलिए, कहोगे सर आपका गलत हुआ है मेरे को डांट रहे हो, नहीं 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 ऐसा नहीं, बस आपसे मस्ती बोल रहा हूँ। छोटा मोटा जो गलती होता है ना उसको सुधारा करो, ठीक है। आप लोग भी कभी कभी फास्ट में कर देते हो, लेकिन ऐसा नहीं करना, उसको अच्छे से ऐड लिख ऐड करके लिखा करो, ठीक है। चलो third question, minus nine by ten है, minus nine by ten plus twenty two by fifteen, twenty two by fifteen है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये टेन और फिफ्टीन का एलसीएम लेंगे, कहाँ पे? रफ में जाएंगे, टेन और फिफ्टीन का एलसीएम लेंगे। टेन फिफ्टीन का एलसीएम क्या होगा, करो तो ये देखो डायरेक्ट फाइव से कट सकता है, फाइव टू या टेन, फाइव थ्री या फिफ्टीन। अब नहीं कटेगा तो इन सारे को क्या कर देंगे, मल्टीपल, फाइव टू या टेन, टेन थ्री या थर्टी, एलसीएम कितना हो जाएगा, टेन और फिफ्टीन का थर्टी, क्या होगा थर्टी। अब क्या करेंगे, इस थर्टी में इस टेन से डिवाइड करेंगे, कितने टाइम्स में, थ्री टाइम्स। अब थ्री से इस ऊपर वाले से मल्टीपल करेंगे, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, माइनस है तो ट्वेंटी सेवन, अब प्लस इसको डिवाइड करेंगे, फिफ्टीन टू जा थर्टी, टू टाइम्स टू और ट्वेंटी टू से करेंगे फोर्टी फोर हो जाएगा। अब देखो यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है, प्लस माइनस क्या होता है माइनस, यानी फोर्टी फोर में से ट्वेंटी सेवन को क्या करना होगा, माइनस करना होगा। तो रफ में जाइए, फोर्टी फोर में से ट्वेंटी सेवन को माइनस कर दीजिए, सेवन ये फोर्टीन, सेवन आ गया, ये थ्री हो गया वन, यानी सेवनटीन आ गया। जब मैंने प्लस और माइनस किया तो कितना आया सेवनटीन, ग्रेटर का साइन क्या है प्लस, यहाँ पर प्लस रहेगा, अब बाई थर्टी, ये हो गया आंसर। ठीक है, समझ में आ रहा है ना? चलो क्वेश्चन फोर देखो। क्वेश्चन फोर है minus three by eleven, minus three by minus eleven plus five by nine है। ये क्वेश्चन है। क्या करोगे? सबसे पहले नीचे वाले के एलसीएम लेंगे, तो इलेवन और नाइन का जब आप एलसीएम लोगे तो क्या होगा? नाइन्टी नाइन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो बच्चे डायरेक्ट बनाने जाएंगे ना, ध्यान देना, जैसे मैंने इलेवन और नाइन का एलसीएम नाइन्टी नाइन ले लिया, ठीक है, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि नीचे क्या है, माइनस है, तो इस माइनस को क्या मैं माइनस नाइन्टी नाइन लिखूँ? नहीं, आप यदि ऐसा करोगे तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। आप इस क्वेश्चन को बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको इस क्वेश्चन को बनाने के लिए सबसे पहले इस माइनस को हटाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो ये माइनस और ये माइनस कट करके प्लस हो गया, मतलब ये थ्री बाई इलेवन है, माइनस में नहीं है, क्योंकि ऊपर और नीचे दोनों माइनस था, माइनस माइनस प्लस हो गया। इक्वेशन बन गया three by eleven plus five by nine. अब इलेवन और नाइन का एलसीएम नाइन्टी नाइन हो गया। अब इससे क्या करेंगे, डिवाइड कितने टाइम्स में, नाइन टाइम्स, नाइन और थ्री से करेंगे ट्वेंटी सेवन, प्लस इसको डिवाइड करेंगे इलेवन टाइम्स, इलेवन और फाइव से करेंगे इलेवन फाइव से फिफ्टी फाइव। अब इन दोनों को ऐड करेंगे, फाइव और सेवन ट्वेल्व, फाइव और टू सेवन और एक eight, eighty two by ninety nine answer, ठीक है। अच्छे से बनाना मेरे भाई, ठीक है ना। क्वेश्चन फाइव देखो, minus eight by minus eight by nineteen plus minus two by minus two by fifty seven, ठीक है। अब देखो तो इस क्वेश्चन को मैं बनाता हूँ, ये माइनस एट बाई नाइनटीन, ये प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, minus two by fifty seven, ठीक है। तो नाइनटीन और फिफ्टीन सेवन का क्या होगा एलसीएम, नाइनटीन और फिफ्टी सेवन का एलसीएम हो जाएगा फिफ्टी सेवन। आप एलसीएम निकाल करके चेकआउट करो, कहोगे सर हमें भी पता है फिफ्टी सेवन ही होगा, ठीक है। अब नाइनटीन से इसमें डिवाइड करेंगे थ्री टाइम्स, थ्री और माइनस एट से करेंगे ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, माइनस इसको डिवाइड करेंगे वन टाइम्स, वन और टू से करेंगे टू। यहाँ देखो तो इन दोनों को ऐड करेंगे ट्वेंटी फोर और माइनस टू, ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स और नीचे फिफ्टी सेवन, ये हमारा आंसर, ठीक है। अब सिक्स नंबर देखो, सिक्स क्वेश्चन है minus two by three माइनस टू बाई थ्री और प्लस जीरो। अब देखो आपको पता है कि जीरो में किसी भी नंबर को आप ऐड करोगे ना वो सेम नंबर ही आ जाएगा। माइनस टू बाई थ्री में जीरो ऐड हो रहा है तो माइनस टू बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। चलिए सिक्स और है क्या कोई क्वेश्चन? सेवन भी है। सेवन क्वेश्चन देखो, minus two integer one by three plus four integer three by five है। अब ये देखो इंटीजर को पहले ब्रेक करना पड़ेगा, ठीक है। ये सब हम चैप्टर टू में पढ़ाए थे आप लोगों को। थ्री टू जा सिक्स, माइनस सिक्स और वन क्या होगा, minus six one minus seven. कहोगे सर ये कैसे है, माइनस सिक्स और वन ऐड करेंगे तो माइनस फाइव होगा। नहीं, यहाँ पर आपको माइनस प्लस करना नहीं है, आपको सिर्फ ब्रेक करना है। ब्रेक करने में इंटीजर क्या होता है ना कि इनको मल्टीपल करना होता है, ऊपर वाले को ऐड कर देते हैं, तो माइनस सेवन बाई थ्री हो गया। फाइव फोर जा ट्वेंटी और three, twenty three by five. अब क्या करेंगे, इस थ्री और फाइव का एलसीएम क्या हो जाएगा, फिफ्टीन। थ्री और फाइव का एलसीएम फिफ्टीन। अब क्या करें, इस थ्री से इसमें डिवाइड करेंगे फाइव टाइम्स, फाइव और सेवन से करेंगे माइनस थर्टी फाइव प्लस इसको डिवाइड करेंगे थ्री टाइम्स, थ्री और इससे करेंगे सिक्सटी नाइन हो जाएगा। सही से मल्टीपल आना चाहिए, समझ गए। चलिए अब इनको क्या करेंगे, प्लस और माइनस घटा देंगे। <clears throat> माइनस करेंगे तो नाइन में से फोर फाइव जाएगा फोर, सिक्स में से थ्री जाएगा थ्री, और ग्रेटर साइन प्लस है तो प्लस रहेगा, अब बाई फिफ्टीन, ये हमारा आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन हमारा कंप्लीट हो गया। कोई डाउट है तो कोई बताए मेरे को कमेंट बॉक्स में, कमेंट खाली है, ठीक है। चलो जी क्वेश्चन टू देखो, फाइंड करना है। ये क्या है, सब्ट्रैक्शन भी है और एडिशन भी होगा, इसमें दोनों मिलेगा, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व किया जाए। क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट क्या है, seven by twenty four minus seventeen by thirty six, ये क्वेश्चन है, ठीक है। क्या करेंगे भाई, सबसे पहले इनका एलसीएम लेंगे। एलसीएम थोड़ा बड़ा लग रहा है तो रफ साइड में चल जाएंगे। ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स का एलसीएम टू से करेंगे ट्वेल्व टाइम्स, ये एटीन टाइम्स। अगेन इसको टू से करेंगे सिक्स टाइम्स, ये नाइन टाइम्स। अगेन इसको थ्री से कर देंगे, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन। अब सबको क्या कर देंगे, मल्टीपल। टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर थ्री जा ट्वेंटी फोर थ्री जा हो जाएगा सिक्सटी सेवेंटी टू, कितना हो जाएगा? Seventy two. ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स का एलसीएम सेवेंटी टू हो गया। अब इसको डिवाइड करेंगे कितने टाइम्स में, ये हो जाएगा थ्री टाइम्स, थ्री और सेवन से करेंगे ट्वेंटी वन माइनस, इसको डिवाइड करेंगे टू टाइम्स, टू और सेवेंटीन से करेंगे थर्टी फोर। अब देखो थर्टी फोर में से ट्वेंटी वन को माइनस करेंगे, क्या होगा, क्या होगा, यहाँ कर लो, थर्टी फोर में से ट्वेंटी वन को माइनस करना है थ्री और यहाँ वन, ये आ गया थर्टीन, थर्टीन बाई सेवेंटी टू। ये देखो माइनस है ना ग्रेटर का साइन, तो यहाँ माइनस लगा देंगे, ठीक है। चलो सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्या है, five by five by sixty three minus minus six by minus six by twenty one. अब हमारा ये क्वेश्चन है, तो क्या करेंगे, देखो ये जो माइनस माइनस है ना, ये प्लस हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव बाई सिक्सटी थ्री और ये माइनस माइनस प्लस, ये सिक्स बाई ट्वेंटी वन हो गया, ठीक है। अब क्या करें, सिक्सटी थ्री और ट्वेंटी वन का एलसीएम लेंगे, क्या हो जाएगा, सिक्सटी थ्री हो जाएगा। इसको डिवाइड करेंगे वन टाइम्स, वन और फाइव से कर देंगे फाइव प्लस, इसको डिवाइड करेंगे थ्री टाइम्स, थ्री और सिक्स से कर देंगे एटीन। अब इनको ऐड कर दो, एटीन और फाइव ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा एटीन और फाइव और ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, twenty three by sixty three answer, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन, थर्ड है minus six by thirteen, minus six by thirteen minus minus seven by fifteen, ये क्वेश्चन है, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे, ये माइनस सिक्स बाई थर्टीन, ये माइनस माइनस प्लस, ये सेवन बाई फिफ्टीन, ठीक है। अब देखो तो इस थर्टीन और फिफ्टीन का क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, तो थर्टीन और फिफ्टीन का एलसीएम लेंगे यहाँ रफ साइड में, ये तो किसी से कटेगा नहीं, तो डायरेक्ट क्या कर देंगे, नहीं कटने वाला है तो मल्टीपल, थर्टीन फाइव या सिक्सटी फाइव और ये थर्टी, ये five nine one, one hundred ninety five हो जाएगा। इन दोनों का एलसीएम वन हंड्रेड नाइन्टी फाइव। इसको डिवाइड करेंगे, कितने टाइम्स डिवाइड होगा, फिफ्टीन टाइम्स, फिफ्टीन और सिक्स से कर देंगे, फिफ्टीन और सिक्स से कर देंगे, ये हो जाएगा नाइन्टी ना, नाइन्टी हो जाएगा। फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी, माइनस है तो माइनस प्लस, इसको डिवाइड करें कितने टाइम्स, थर्टीन टाइम्स, थर्टीन और सेवन से करेंगे ये नाइन्टी वन हो जाएगा। अब देखो ये प्लस ये माइनस घटेगा तो कितना, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन आ जाएगा, और नीचे one hundred ninety five, greater का साइन प्लस था तो प्लस हो गया। देख रहे हो ना कितना आसान आसान क्वेश्चन है, सारे आसान क्वेश्चन है, बस आपको अच्छे से बनाना है मेरे भाई, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर अब फोर देखो, फोर क्या है, minus three by eight, minus three by eight minus seven by eleven, ये क्वेश्चन है, ठीक है। क्या किया जाए, सबसे पहले देखो क्या करते हैं, एट और इलेवन का एलसीएम लेंगे, एट और इलेवन का एलसीएम एटी एट हो जाएगा। इसको डिवाइड करेंगे इलेवन टाइम्स, इलेवन और थ्री से करेंगे माइनस थर्टी थ्री माइनस, इसको डिवाइड करेंगे एट टाइम्स, एट और सेवन से करेंगे एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, यही होगा ना, सही है। अब ये दोनों माइनस है, माइनस माइनस प्लस होता है, तो सिक्स और थ्री नाइन, फाइव थ्री एट, दोनों को ऐड करेंगे एटी नाइन, ग्रेटर का साइन माइनस है तो माइनस हो जाएगा, नीचे एटी एट हमारा आंसर, ठीक है। चलिए फाइव क्वेश्चन देखता हूँ। फाइव क्या है, minus two integer one by nine minus six है। अब इस क्वेश्चन को करते हैं, पहले इंटीजर को ब्रेक करेंगे, नाइन टू जा eighteen one nineteen, nineteen by nine minus six, यहाँ पर कुछ नहीं तो वन लिख सकता हूँ। अब देखो तो नाइन और वन का एलसीएम नाइन, इसको डिवाइड करेंगे वन टाइम्स, वन और नाइनटीन से करेंगे नाइनटीन, इसको डिवाइड करेंगे नाइन टाइम्स, नाइन और सिक्स से करेंगे नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर। अब दोनों को ऐड कर देंगे, नाइन और फोर ये हो जाएगा थर्टीन, थर्टीन के three carry one, five one six one seven, greater sign minus है तो माइनस लगा देंगे और ये नाइन, ये हमारा आंसर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा कंप्लीट हो गया। कोई डाउट है तो मेरे को बताएं आप लोग। चलो थर्ड क्वेश्चन देखो, अब प्रोडक्ट फाइंड करना है, ठीक है, फाइंड द प्रोडक्ट, ये भी आसान आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थर्ड का first question, nine by two प्रोडक्ट का साइन है minus seven by four. Product का मतलब मल्टीप्लिकेशन ही है, ठीक है। चलो इसको करना है ना, कैसे करोगे? जो पहले देखो इसको पहले एक बार राइट करेंगे, नाइन बाई टू और माइनस सेवन बाई फोर। जो कट रहा होगा कटाएंगे, नहीं कटेगा ना उसको डायरेक्ट मल्टीपल कर देंगे। कटने का तरीका क्या है, ऊपर नीचे कट सकता है, तिरछा तिरछी भी कट सकता है, ठीक है। कोई कट रहा है, नहीं कट रहा है, तो नाइन को सेवन से करेंगे, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, नीचे फोर टू जा एट, आंसर। ये तो बहुत आसान होता है product. Second question, three by ten, three by ten minus nine है। अब इसको देखो करेंगे, three by ten into minus nine, कोई कट रहा है, नहीं कट रहा है, जब नहीं कटेगा तो मल्टीपल कर देंगे, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और यहाँ पर माइनस डिवाइड में टेन, ठीक है। अब चलो थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्या है, minus six by five, minus six by five into nine by eleven, ठीक है। तो क्या होगा, minus six by five into nine by eleven, है ना। क्या कोई किसी से कट रहा है ऊपर नीचे तिरछा तिरछी, नहीं कट रहा है ना, नहीं कट रहा है तो मल्टीपल कर दो भाई, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, माइनस का साइन था माइनस लगा दिए। क्वेश्चन फोर देखो, क्वेश्चन फोर है three by seven into minus two by minus two by five, क्या होगा, three by seven into minus two by five. अब देखो तो कोई कट रहा है, नहीं कट रहा है, थ्री टू जा माइनस सिक्स, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, ठीक है। और फोर्थ नंबर, फिफ्थ देखो, फिफ्थ है three by eleven into two by five, two by five, ठीक है। इसको करता हूँ, ये three by eleven into two by five. देखो तो कोई किस से कटेगा? नहीं कटेगा। थ्री टू जा सिक्स, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, ये हमारा आंसर। सिक्स नंबर देखो, सिक्स नंबर क्या है? थ्री बाई माइनस फाइव है, three by minus five into minus five by three है। चलो पहले इसको एक बार लिखेंगे, जो कट रहा है वो कटाएंगे। Three by minus five into minus five by three, ये देखो थ्री थ्री कट गया, माइनस फाइव माइनस फाइव कट गया, यानी ऊपर में वन नीचे में वन, वन को वन से डिवाइड करोगे क्या आएगा? वन। जो कट रहा होगा कटाएंगे, जो नहीं कटेगा छोड़ते जाएंगे, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा कंप्लीट हो गया। अब आ जाओ क्वेश्चन फोर देखेंगे। क्वेश्चन फोर में डिवाइड है, find the value of, okay, और ये लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर फोर का first, minus four divided by two by three है, ठीक है। क्या होगा देखो, माइनस फोर का माइनस फोर डिवाइड है ना, इसको मल्टीपल में चेंज कर देना होता है। और आप डिवाइड से जैसे मल्टीपल में चेंज करते हैं तो नीचे वाला ऊपर चला जाएगा और ऊपर वाला नीचे चला आएगा। तो जो टू बाई थ्री था वो थ्री बाई टू हो जाएगा, ठीक है। अब टू से टू कर देंगे, टू टू जा फोर, यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स, और ये माइनस है तो माइनस लग जाएगा, ठीक है। कोई डाउट है किसी को? चलो second question, minus three by five है, minus three by five divided by two. अब इसको करते हैं तो क्या होगा, minus three by five divide है तो मल्टीप्लिकेशन में चेंज कर दो, ये ऊपर दो है ना तो इसको दो नीचे ला दें, क्योंकि डिवाइड के बाद मल्टीपल में चेंज करने पर उल्टा हो जाता है। कोई किसी से कट रहा है? नहीं कट रहा है, नहीं कट रहा है तो मल्टीपल करा दो। माइनस थ्री को वन से माइनस थ्री, फाइव को टू से टेन, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्या है, minus four by five, डिवाइड है माइनस थ्री। अब इसको करता हूँ minus four by five divide है ना, मल्टीपल में चेंज कर देंगे और ये चला जाएगा नीचे। अब ये देखो ये माइनस माइनस तो कट गया, लेकिन कोई नंबर नहीं कट रहा है तो फोर और वन से मल्टीपल कर देंगे, फोर फाइव को थ्री से कर देंगे फिफ्टीन, हो गया। ठीक है, क्वेश्चन फोर देखो, क्वेश्चन फोर है minus one by eight divide में है थ्री बाई फोर। इसको करते हैं तो minus one by eight divide है तो मल्टीपल में चेंज हो जाएगा और ये फोर बाई थ्री हो जाएगा, ये फोर टू जा एट, यहाँ से माइनस वन बाई सिक्स हो गया। ठीक है, क्वेश्चन फाइव, फाइव क्या है minus two by thirteen divide में है वन बाई सेवन। इसको करते हैं minus two by thirteen divide है तो मल्टीप्लिकेशन में और सेवन बाई ए वन हो जाएगा। इसको करेंगे सेवन टू जा माइनस फोर्टीन, थर्टीन वन जा थर्टीन। ठीक है, फाइव के बाद सिक्स देखो, सिक्स है minus seven by twelve divide है minus two by minus two by thirteen. इसको करते हैं तो minus seven by twelve divide है तो मल्टीप्लिकेशन में और ऊपर वाला नीचे, नीचे वाला ऊपर, कोई किसी कटेगा नहीं, लेकिन माइनस माइनस कट गया। थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन, फोर्टीन टू ट्वेंटी, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ये हो गया। Seven number three by thirteen divided by minus four by sixty five है। ओके, तो क्या करेंगे थ्री बाई थर्टीन और चेंज हो जाएगा sixty five by minus four, thirteen five जा सिक्सटी फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और माइनस फोर है तो माइनस फोर, ये हमारा आंसर। तो देखो मेरे भाई, आज हमारा ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गया 8.2। ठीक है, इससे पहले आप लोग को जो भी डाउट दिक्कत होगा आप मेरे को ज़रूर बताना। ठीक है, और इसी के साथ हमारा कंप्लीट होता है और हम नेक्स्ट चैप्टर में मिलेंगे 9.1 के साथ। Thank you so much.